हरि ओम तत्सत। संत कबीर वाणी। संत कबीर के प्रमाणिक ग्रंथ बीजक से लिए हुए यह पद और उसके बारे में Group Discussion.
भाषा पढ़ी लेनहा, ज्ञानी लोग कहोरी, आशा तृष्णा में बही गयो सजनी, काम के ताप सहोरी, मान मनी की मुटकी सिर पर नाहक भोज मरोरी, मुटकी पटक मिलो प्रीतम से, दास कबीर कहोरी। इसका हिंदी अनुवाद है, संस्कृत भाषा पढ़कर दम्भी बने धर्माचार्यों को लक्ष्य करके कहा है कि धर्माचार्यों को लक्ष्य करके कहा है कि दम्भी कहते हैं मैंने संस्कृत भाषा पढ़ ली है, मुझे ज्ञानी समझो, समझा जाए। ऐसे ज्ञानी होने से क्या लाभ जब आशा तृष्णा नहीं गई है। मान अहंकार की मटकी सिर पर होने से उसके बोझ से मरने के सिवाय क्या रास्ता है। ये मान अहंकार ज्ञान के बोझ एक झटके में फेंक कर प्रीतम से मिलो, आत्मा स्वरूप। इसका दो शब्द हैं, मान मनी अहंकार है और मुटकी मतलब मटकी। हाँ जी।
मटकी। ठीक है, तो, अ, सिंह साहब आप करिए, एक्सप्लेन करिए इसको।
हाँ जी, हाँ जी। एक्चुअल में सबसे सटीक जो इसमें हमने जो, अ, इसमें इनका कबीर साहब का ही दोहा है एक, वो पोथी पो, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया न कोय, जो, अ, ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े जो पंडित हुए।
ढाई आखर। ढाई आखर, हाँ।
तो एग्जैक्टली वही, वही ही लग रहा है मुझे तो, ये एग्जैक्टली वही का वही है कि भाषा जो है सीख ली, ऐसे बोलते हैं ना संस्कृत, जो उस वक्त की संस्कृत भाषा थी, जो अभी भी संस-, अ, ज्यादातर बोलते हैं कि संस्कृत भाषा जिसको आती है वही ज्यादा, अ, ग्रंथ पढ़ सकता है या स्पिरिचुअल हो सकता है, लेकिन वो सही नहीं है।
हाँ, यही, यही है, बिल्कुल।
ये तो, अ, बिना पढ़े भी हो सकता है और <laughs> पढ़ के भी नहीं हो सकता है। और क्या लिखा है इसमें? हाँ, मतलब अपना बोझा लेके ही घूम रहे हैं और कुछ नहीं। भाई मैंने इतना पढ़ लिया है, इतना वो है वगैरह, तो बोझा लेके ही घूम रहे हैं। बोझा लेने से कोई फायदा नहीं है। <clears throat> वो तो सब हो ही रहा है अपने आप।
बस इतना ही, इतना ही मेरे लिए।
ठीक है, ठीक है।
हम्म।
तो विनोद जी बोल, आप बोलिए।
हाँ जी, <clears throat> मतलब वही जो सिंह साहब ने कहा ढाई अक्षर प्रेम के, उसी को अलग तरीके से पेश किया गया है, मतलब अलग तरीके से लिखा गया है। कबीर जी का क्लियर है कॉन्सेप्ट कि, अ, जो भी, अ, आपको मतलब जब तक आप, अ, जीरो नहीं होते हैं, अहंकार जीरो नहीं करते हैं, तब तक कोई सही डिसीजन ले नहीं पाएंगे। भले आप कितने भी संस्कृत पढ़ लीजिए, कितना भी ज्ञान ले लीजिए, लेकिन अगर आपके अंदर वो प्रेम नहीं है, किसी को हेल्प करने की प्रेम इच्छा वो नहीं है, तो वो जो आपने पढ़ाई की है, मतलब जो भी ज्ञान लिया है, उसका कोई अर्थ नहीं है। क्योंकि आप में घमंड, मतलब जो, अ, ज्ञान की वजह से जो, अ, अहंकार है, वो मटकी जो है अहंकार की सर पे लेके घूम रहे हैं, वो, अ, गलत है। मतलब उसकी वजह से ही आपको मतलब, सॉरी, मेरा, मेरा मतलब है कि अहंकार जब आप छोड़ दोगे, उस मटकी को फेंक दोगे और आत्मा स्वरूप ओम से मिल जाओगे, तभी ही मतलब तब ही आपके ज्ञान का सही अर्थों में आपका सेंटर जीरो होगा और आपकी, अ, क्या बोलते हैं, प्रभु से मुलाकात।
हम्म।
बस यही कहना है।
विनोद जी अच्छा बढ़िया बोला है, जबरदस्त, बिल्कुल
Thank you.
बहुत बढ़िया।
<laughs> मेरे शब्द ले लिए आपने, मतलब बिल्कुल सटीक बोली चीज, बिल्कुल ही सटीक बोला।
<laughs>
हाँ जी मोना बोलो। मोना।
हाँ जी। नहीं, मुझे नहीं कुछ बोलना है।
हाँ बोलो। नहीं बोलना तो पड़ेगा, एक शब्द एक सेंटेंस बोलो, चाहे बोलना पड़ेगा। अ, नहीं एग्जिट का नहीं है कोई भी यहाँ प्रोग्राम एग्जिट का नहीं होता, बोलना ही पड़ेगा।
एक प्रेम की भाषा ही समझ में आती है, वही मुझे तो अच्छा लगता है। मतलब, मतलब मुझे क्या सभी को ही प्रेम अच्छा लगता है, तो प्रेम का ही ये जो बाकी जो होते हैं ना, जो हम ज्ञान लेते हैं, ये ज्ञान तो <laughs> मेरे ख्याल जो प्रेम के आगे कुछ भी नहीं लगता। नहीं बोल पा रही हाँ जी।
हाँ हाँ ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया बोला है। चलिए बिमी आप बोलो।
हाँ जी, जो मतलब जो सबने बोला वो बहुत ही, अ, बहुत ही सही। और, अ, आज के संदर्भ में मतलब जो मुझे लगता है इसमें ये भी है कि जैसे, अ, हमारी एजुकेशन सिस्टम में भी कि हम इतनी किताबें बच्चों को, अ, जैसे वो र-, रट लेते हैं वो लोग, और जब वो प्रैक्टिकल, अ, उसकी कोई उनको बिल्कुल ही नॉलेज नहीं है, तो ऐसा वही है कि ऐसे ज्ञान का क्या फायदा कि जब आप, अ, उस, अ, उसका मतलब, अ, बेसिक तो आपने समझ, समझा नहीं और ऊपरी ऊपरी ज्ञान करके या रट के कर लिया, और उसको जब इम्प्लीमेंट करने की बात आई तो तब वो वहीं का वहीं वो धरा रह गया। अ, और, अ, वो ही, अ, इसमें मुझे वो भी ऐसे आता है कि जब स्मृति ईरानी को एजुकेशन मिनिस्टर बनाया था, या अपने प्राइम मिनिस्टर का ही वो डिग्रीज का कहा कि जी कितने पढ़े लिखे हैं वो है, तो वो पढ़े लिखे होने का अ, कोई ये नहीं है कि वो जी जो उसने बीए किया है या पीएचडी किया है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एज लॉन्ग एज यदि वो अपना अपना जो काम जो है उसको अ, सही तरीके से निभा रहे हैं और कर रहे हैं, उसकी उनको उनकी वो विजडम है, they are wise and not just knowledgeable. तो वो मतलब वो प्रैक्टिकलिटी को मुझे लगता है कि यहाँ पर कबीर साहब कह रहे हैं। और वही देखा गया है कि जैसे अ, अभी ये जो एक वीडियो भी भेजी थी, शायद विनोद जी ने भेजी है, कि किस तरह से प्रधानमंत्री जी सबसे मिल रहे हैं और वो है उनसे वो इतने बड़े बड़े लीडर्स नेचुरली वो काफी कई तो बहुत बहुत ही ज्यादा पढ़े लिखे या वो होंगे, पर उससे क्या फर्क पड़ता है कि यदि हमारे प्रधानमंत्री जी चाहे टेंथ हो चाहे ट्वेल्थ हो चाहे जो भी है, लॉन्ग एज वो अ, उसको कैरी फॉरवर्ड कर पा रहे हैं और जिनको जो उनको काम दिया गया है या जो उनका है काम वो उसको इतनी निपुणता से निभा रहे हैं। तो अ, वही अ, अब जैसे यहाँ पर संस्कृत भाषा का ही कई लोग हम लोग जब अ, जैसे पढ़ने में अ, श्लोक अ, या मंत्र पढ़ लिए या श्लोक पढ़ लिए और जी बहुत इसको आता है और वो आता है, पर आप अ, आप उसको कहीं पर वो अ, अपने उसमें तो आपने उतारा ही नहीं, मतलब आत्मसार ही नहीं किया उसको, तो ऐसी अ, पढ़ाई लिखाई या ऐसे अ, उसका क्या फायदा। और अ, इसमें मुझे एक ये भी लगता है कि अ, जिस तरह से आजकल अ, आज वही आजकल के संदर्भ में ही जैसे क्षेत्रीय भाषाओं को इतना अ, जोर दिया जा रहा है उन पर, तो उससे भी कि जो कि जो भी है वो अपनी लैंग्वेज में वो उसको इतनी अच्छी तरह से एक्सप्रेस एक्सप्रेस कर सकता है। और हम कहें कि जी नहीं जी संस्कृत में ही बोलना है या इंग्लिश में ही बोलना है, जिस भाषा में भी आप एक्सप्रेस करने में अच्छी तरह से कर सको तो वो अ, उसको अपनाओ, क्योंकि वहाँ पर आपका वही है कि आपका वो आत्मा है, वहाँ पर आप मन से उसको बोल पा रहे हो, अ, जो महसूस कर रहे हो उसको बोल पा रहे हो। और जब आप वो शब्दों के ही उसमें घेर हेर फेर में रह गए तो वो तो ऊपरी आडंबर रह गया और उसको आप अ, क्या कहते हैं कि अ, अ, सजावट में ही रह गए और अंदर से तो आप वही बिल्कुल फीके या खाली हो। तो अ, वही अ, आत्मसार जीरो लेवल पर एस्टैब्लिश होके जब आप बैठकर का बोलते हो या कुछ काम करते हो वो इफेक्टिव है, ना कि ऊपरी कुछ भी।
बहुत ही, अ, सुंदर है आप,
बाकी तो अहंकार या अलंकार है बस।
जबरदस्त बोली।
बिल्कुल ठीक बोला। वैसे तो सभी, सबने ही बहुत अच्छा बोला। मेरा तो खैर आज वैसा नहीं बैठे <laughs> बैठेगा, लेकिन मैं भी मन से यही कहूँगी। एक तो विनोद जी की कमेंट भी मेरे को बहुत ज्यादा दिल से, हृदय से अच्छी लगी। तो हृदय से क्या होता है ना, हृदय, हृदय क्या होता है, मन। मन जब हमारा आत्मसात, आत्मसात तब कर पाएगा जब हम खुद स्वयं प्रतिष्ठित होंगे आत्मा में। तो वो तो क्या होता है, जो बुद्ध पुरुष होता है ना, दोनों तरीके से एक्ट करता है, जैसे आजकल मोदी जी कर रहे हैं। तो जैसे सामने, अ, उनके सामने अलग-अलग, अ, प्रकार के लोग हैं, कोई इंजीनियर है, कोई कोई कुछ है, तो उस राय को देने में वही सक्षम है, तो वो उस चीज को यूज करेगा। जो बुद्ध पुरुष है हमेशा मन के जीरो लेवल पर बैठेगा स्वयं, और वो मन के लेवल पर तो बिल्कुल प्योर हो गया, तब वो आत्मसात करने के लिए तैयार हो गया सामने की सिचुएशन को। अब जो वो, अ, उसने प्रोफेशनल बंदे हायर किए हुए हैं, तो वो सारी एजुकेशन सब चीजें जरूरी हैं, लेकिन किसी का माइंड किसी में चलता है, तो जितने प्रकार के माइंड है उस प्रकार से भिन्न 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 सबकी एजुकेशन और ये सब कुछ है। तो उसमें वो जो यूज करने का उस पे मिली हुई है, उसको सीट अच्छी मिली हुई है, जैसे सीट अच्छी मिली हुई है कि वो अपने हिसाब से, अ, कर सकता है और कंट्री को आगे बढ़ा सकता है, तो वो कंट्री के हित के लिए जो भी चीज राय लेगा ना, वो बाहर से प्रोफेशनल बंदे की भी उसको पहचान सबसे ज्यादा होगी, क्योंकि एक प्रोफेशनल राय में भी ऑनेस्टी जरूरी है कि सामने जो आया आपके पास में जो बंदे बैठाए हुए हैं वो आपको ठीक से गाइड कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, उनका अपना मतलब तो नहीं है, तो वो भी जीरो लेवल वाला होता है हिसाब किताब, सामदंड भेद उसमें यूज किया जाता है बार बार। तो और ज्यादा जैसे कहते हैं ना, एक ही क्वालिफिकेशन के लिए एक को ज्यादा दिया जा रहा है और एक को कम किया, तो ज्यादा भी ये होता है कि ये मनुष्य हमेशा जीरो लेवल पर गाइड करता है मुझे चीज के लिए, तो उसको ज्यादा भी पे कर सकते हो आप, ज्यादा पे करके भी उसको हायर करके जैसे लाते हैं ना, इस कंपनी में इस चीज की जरूरत है, तो उस प्रकार से जब मनुष्य टैकल करता है तो ये चीज हो गई। और बाकी जो दूसरी चीजें भाषा हो गई, वो सब हो गई, एक मीडियम है कम्युनिकेट करने का। यदि मेरे को, अ, कोई दूसरी भाषा संस्कृत नहीं समझ में आती तो फिर मैं उस शब्दों को नहीं समझ पाऊँगी ना सामने वाले को। तो इस प्रकार से भाषा तो कुछ भी मैटर ही नहीं करती, सिर्फ जीरो लेवल पर रहना जो है मैटर करता है, तब आप सारे जगत को ढंग से ब्लैक एंड व्हाइट में परसीव कर पाते हैं, क्योंकि आपके स्वयं के मन में लालच नहीं है, तो आपको जो दूसरों के लालच होते हैं वो फटाफट ध्यान से दिख जाते हैं। यदि आप अपने आप में बिजी हैं ना, जैसे माइंड में जो आपके खुद चल रहा है, तो यदि आप अपने माइंड के उसमें बिजी हैं तो आपको दूसरे की कोई भी जो चीज है वो पता नहीं चलेगी, पता इस प्रकार से नहीं चलेगी क्योंकि बिजी हो आप उस समय। तो इस प्रकार से खाली होना पड़ता है पहले। तो वही है उनका जो मोदी जी का भी जो ढंग है ना, तो वो बिल्कुल जीरो लेवल पर करके कर रहे हैं, तो फिर वो सब चीजें, और कहीं पर भी उन्होंने यदि जीरो लेवल से हटके किया है ना, तो उस चीज का उनको भी पे करना पड़ेगा, क्योंकि सामने जो प्रकृति का जो क्षेत्र है ना, तो वहाँ पर फिर उनके सामने भी वैसी ही चीजें आएँगी जहाँ पर भी उनका अहम काम कर रहा है ना, तो वो चीज होती है। तो ये सिर्फ अपने आप को स्वयं को पता होती है ये सारी चीजें। आप देखेंगे ना, जैसे अब, अ, जो लता मंगेशकर गाती है या कुछ गाती है, तो संस्कृत के श्लोकों में भी क्या होता है, जैसे किसी ने बोला कि इनकी गायकी बहुत अच्छी सुंदर है, लेकिन गायकी गाई तो जीरो लेवल से थी, लेकिन वो दूसरे जब जैसे लोग हमें वो करने लग जाते हैं ना, एक सीट पे पद पे करने लग जाते तो उस पे भाषा में भी यदि हम सिंगिंग में भी अपनी आत्मा को डाल देना तो तब जो संगीत निकलेगा तो वो एक अलग होता है। लेकिन फिर क्या होता है, हम बाद में भी फंस जाते हैं। तो इस प्रकार से हमें ध्यान रखना होता है, जैसे कहते हैं ना प्रवृत्ति और निवृत्ति, तो निवृत्ति में भी है कि हम हंड्रेड परसेंट उससे बाहर निकले या नहीं निकले, कहीं हमें अहंकार ने वो तो नहीं कर दिया पोषण। तो इस प्रकार से ऑब्जर्वेशन हमेशा करनी पड़ती है यदि आपका लक्ष्य मुक्ति है तो, और मुक्ति नहीं है संसार में यदि आपको रस आ रहा है तो करिए। तो ये सब चीजें अपने हाथ में ही होती है हर इंसान के। हाँ जी, कोई और बोलना चाहता है तो बोलिए, फिर नहीं तो फिर खत्म करते हैं।
हाँ, ये ज्यादातर लोग ऐसा सोचते हैं कि जैसे आजकल की अंग्रेजी भाषा जिसको आती है वो पढ़ा लिखा है और जिसको नहीं आती है वो अनपढ़ है। और मोदी जी ने उसको बिल्कुल उल, उल्टा कर दिया, यानी कि वो अंग्रेजी ना बोलते हुए ही हिंदी बोलते हैं। और जि, जिनको पहले, इनके पहले जितने भी आए, आए हैं उनकी जगह पे, वो सब अंग्रेजी हिंदी बोलते हुए इवन में भी उनको शर्म आती थी क्या वो मतलब हिंदी हिंदी कभी नहीं बोलते थे, हमेशा अंग्रेजी में ही बोलते थे दू, दूसरे के देश में जाके। मोदी जी पहले हैं जिन्होंने पहली बार हिंदी बोली दूसरे के देश में जाके। सो भाषा को इतना इम्पोर्टेंस नहीं है। तो जो भाषा, जरूरी नहीं कि भाषा कोई आती हो तो ही ज्ञान है। ज्ञान तो बिना भाषा के भी हो सकता है। और वैसे भी
ये इस, इससे भी ना सिंह साहब मेंटालिटी पता चलती है हमारी, जैसे हम अपनी ही चीज को लेकर ना शर्मिंदा हैं, तो वो उससे क्या होता है, जो जो जिस उस पे जैसे लेवल पे वो बैठे हैं उनको डील करना पड़ता है।
हाँ। हम्म
तो उसमें यदि उनके अंदर खुद खुद के अंदर हीन भावना होती ना तो वो प्रमोट करते हैं उस चीज को, लेकिन खुद के अंदर आप जीरो लेवल पर होते हैं तो हीन भावना का मतलब नहीं है ना।
हम्म
तो हीन भावना और सुपर भावना दोनों ही दोनों ही बैलेंस हो जाता है। तो वही है कि जो पहले पद पर आए तो वो अपने आप को जैसे कहते हैं ना, वो ही पढ़ा लिखा मानते थे पहले कि अंग्रेजी जिसको आती है, लेकिन लैंग्वेज आने में बुराई बिल्कुल भी नहीं होती।
हम्म,
यदि ज्यादा लैंग्वेज किसी को आती है तो वो उतना अच्छी तरीके से समझा सकता कर सकता है, तो ज्यादा लैंग्वेज आने में बुराई बिल्कुल भी नहीं है यदि वो अहंकार डील ना कर रहा हो उससे।
लेकिन हाँ हम्म हम्म, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
हाँ,
मतलब language is not the highest thing to know. मतलब
लैंग्वेज के वैसे तो देखा जाए तो कुछ भी तो कुछ भी तो इम्पोर्टेंट नहीं है, सब कुछ ही तो जो क्षणभंगुर मात्र और सब कुछ यूज करने के लिए मिला है। और जैसे नॉलेज है, यदि बिम्मी जी को जैसे सपोज कीजिए कि साइंस की नॉलेज है, तो जितने जितने हमारे उसमें इन्वेंशंस होती हैं तो वो चीजें सबको लाभ पहुंचता है उसका।
तो वो जैसे अब उसमें साइंस ने इतनी वो कर ली तो वो सब चीजें हैं, लेकिन उसको वो हाथ में गई किसके तो मैटर वो करती है, किसका मन कितना वैसा है ना, तो हर जगह पे आ जाता है मन का रोल।
हम्म।
तो वो मन मिसयूज भी कर सकता है उस चीज को और आगे यूटिलाइज करके लोगों को लाभ भी पहुंचा सकता है। तो वो वो होती है हमारे जैसे अब एडिक्शन ही नहीं हो गया, ये फोन का एडिक्शन इतना जबरदस्त हो गया, अब फोन में पूरा गूगल खुला पड़ा है, अब आप उसकी इंफॉर्मेशन तो आपको चारों तरफ से मिल रही है, तो कितना भी आप उसको मिसयूज भी कर सकते हो, यूज भी कर सकते हो। तो वही चीज है ना, तो अवेलेबिलिटी है सबके पास में, बच्चे बच्चों तक के पास भी अवेलेबिलिटी है। पहले तो इतनी बुक्स वगैरह सब खरीदनी पड़ती थी, अब जो है अब कुछ भी नहीं, सब कुछ मिल जाता है, कोई जरूरत नहीं है इतनी ज्यादा आपको गार्बेज रखने का।
हम्म।
तो ये सब है, बस वही है सारा टोटल मन का खेल है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी।
यहाँ पर हाँ, मुझे दो चीजें और इसमें ऐसे वही कि एक तो जैसे जब वही हम मोदी जी की जो बात कर रहे हैं कि अ, उन्होंने अपनी अ, भाषा को प्रमोट किया और कोई शर्म नहीं, तो वही जो हम बात कहते हैं कि थॉट, सबसे पहले आप जिस थॉट पर हो वो ही इतना प्योर है कि आपका मतलब एक्शन बोलने से पहले, एक्शन करने से पहले, मतलब आपके मुंह से जो भी लैंग्वेज निकल रही है, आपका थॉट पहले इतना प्योर है कि मुझे जो मेरे पास है, जो मेरा अ, जो अ, जो मेरा अपना है, मैं उसको उभारूं या वो अ, और जिसमें मैं कंफर्टेबल भी हूँ, मैं उसमें बोलूं, उस भाषा में बोलूं जिससे मैं लोगों से दिल से कनेक्ट हो सकता हूँ। तो वो वो वहां पर पहले थॉट ही उनका इतना प्योर है। और दूसरा फ्लूइड होना भी, क्योंकि अ, आप यदि इस थॉट से ही बंधे रहो कि नहीं, मतलब वहां पर फिर आपका अहंकार आ जाएगा कि या कहोगे जी आ, हमारा ही ज्ञान, जैसे हम कहते हैं कि जी India land of ancient wisdom and knowledge, यदि हम उसी को लेके पकड़ के बैठ जाएं कि जी हमारा ही नॉलेज और हमारी ही विजडम जो हमारी किताबों में है वो ही है, और मॉडर्न साइंस को या मॉडर्न टेक्नोलॉजीज या इनोवेशन को हम बिल्कुल निग्लेक्ट करते रहें, तो वहां पर वो जैसे फिर वो अहंकार वाली बात आ गई हम अपने में, और एक तो आपने अपने आप को बांध लिया।
हम्म।
तो वो फ्लूइड होना भी बहुत जरूरी है कि जो है आप और वहां पर फिर वही जो हमने कल भी पढ़ा था कि आत्मनिर्भर मतलब अपनी जो है उसके ऊपर उसको भी उसकी भी पोटेंशियल बढ़ाओ, और साथ साथ जो आसपास का है उसको भी जो अच्छा है उसको एब्जॉर्ब करो, वही ग्लोबलाइजेशन। तो इंडिजनाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन दोनों साथ साथ चलनी है। तो
ये आपने पकड़ा ना, ये चीज बिल्कुल ठीक पकड़ी विमी जी, आपने ये जो पकड़ा ना कि फ्लूइड होना जरूरी है, तो वो जो रुकावट आती है ना वही अहंकार की होती है। तो उसमें क्या होता है ना, जैसे आपको थॉट को प्योर नहीं करना है, उसमें जीरो लेवल पे आना है आपको, बार बार जीरो पे आओगे तो आपका अपने आप ही वैसा रहेगा, क्योंकि आप उसमें बनावटीपन नहीं आएगा। उसमें बनावटी जो बोलते हो ना, तो जब जीरो लेवल पर होता है तो ऑटोमेटिक मैं वैसा मेरा फंक्शन पूरी तरह से हो रहता है।
हम्म।
अहंकार ही तो रोकता है ना अपनी मशीन को, अहंकार रोकता है जो ये आपकी मशीन है शरीर की। तो आपको ये पता चलेगा जब आप जीरो लेवल पर रहेंगे तो आपको करंट में जो सामने जो चीज चल रही है तो उसकी भी सब चीजें आप नोट कर पाएंगे। उसी समय जैसे आपने एक थॉट तैयार किया, आप तैयार वाली चीज में पेश करना चाहते हैं और वहां पर एकदम सामने ने कोई स्ट्रेटेजी दूसरी कर दी, वहां फेल हो जाएंगे आप, फेल हो जाएंगे ना।
हम्म। हम्म।
तो वो मुक्त पुरुष ही सिर्फ उस चीज को डील कर सकता है।
हम्म।
हाँ जी बिल्कुल।
सामने में क्या चला पता नहीं ना। हाँ, तो इसमें विनोद जी चला <laughs> बोल रहे थे, आप बोलो।
हाँ, मतलब जैसे इसमें भी कबीर जी ने वही कहा ना कि जो मटकी है उसको नीचे फेंक दो, मतलब कि जो बाहर है, मतलब इंडिपेंडेंट डिसीजन लेने के लिए आपको, अ, पहले, अ, मतलब विचारों से मुक्त होना पड़ेगा।
हम्म।
ये क्या सोचेगा और वो, अ, कैसे बोलेगा, रिएक्ट करेगा, वो विचार जिस दिन शून्य हो गए तो अपने आप आपकी डिसीजन करेक्ट निकलेंगे।
हाँ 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 बिल्कुल।
बिल्कुल। हाँ।
हाँ, ओ, अब हो गया क्लियर ये बिल्कुल।
हाँ।
<laughs> अब हुआ, बहुत सुंदर क्लैरिफिकेशन हुआ आज, मुझे
हम्म।
हम्म।
बहुत मजा आया। चलिए,
सहज सहज भाव में आना है और स्पॉन्टेनियस होना है, यानी कि सहज भाव में रहेंगे तो ही हम सही चलेंगे अपने रास्ते पे, नहीं तो क्या हम हम भी वो बोझ लेके भटकते रहेंगे।
स्पॉन्टेनिटी, जीरो लेवल पे स्पॉन्टेनियस ही रहते हैं आप हमेशा।
या, या, बिल्कुल।
चेक कीजिए अपने, कभी चेक करना ये सब चीजें अपने साथ में करके देखोगे ना, जीरो लेवल पर हमेशा स्पॉन्टेनिटी होती है कि जो एक्शन होना होगा वही होगा, ऑटोमेटिक होता है ये, ऑटोमेटिक है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
हाँ, वही जीरो लेवल पर हो गए अपने आप वो सहजता सब कुछ काम और तब, तभी वो जब आप बिल्कुल जीरो लेवल पर हो तभी वो क्रिएटिविटी या कुछ और ना मतलब वो आता है।
हम्म। हम्म।
और यदि आपका मन विचलित हो तो आप तो फिर वो एक ही तरफ फंसे हुए हो ना, बंधनों में ही, अपने थॉट्स के बंधनों में ही बंधे हुए हो, तो वो कहाँ वो
हम्म।
उसमें भी ना ऐसा होता है बिम्बी जी, जैसे जीरो लेवल पर हुआ ना तो जैसे किसी को वो आया, जैसे क्रोध आया, इस- इसमें अ, कृष्ण को भी बताते हैं कि जैसे वो आया तो वो जीरो लेवल पर क्रोध है ना, जीरो लेवल पर क्रोध है वो वो वैसा नहीं है कि उनके अंदर क्रोध की जो उनकी वृत्तियां हैं ना, टोटो टोटल जो वृत्तियां हैं, जैसे हम तो मिसयूज करते हैं वृत्तियों का, अ, लेकिन उसको एज अ टूल की तरह से इस्तेमाल भी तो करना होता है ना, तो वो टूल की तरह इस्तेमाल होती हैं, वो हमारी बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाती, वो सामने सिचुएशन को टैकल करने के लिए होती है।
निकलेगा। हम्म। हम्म।
हम्म।
हम्म।
ए, दो तरह के क्रोध हो गए ना, एक तो क्रोध हो गया जिसका पता ही नहीं हमको क्रोध आ रहा है, और एक है कि हम जान रहे हैं कि जब कि क्रोध है हमारे अंदर, तो दोनों में डिफरेंस है काफी। एक एक में पत, हाँ, एक में पता ही नहीं हम क्रोध कर रहे हैं लेकिन हमको पता ही नहीं।
हाँ हाँ, एज अ वेपन की तरह यूज कर रहे हो आप।
दूसरा क्या है, हम ध्यान अवेयरनेस में क्रोध कर रहे हैं, तो दोनों में ये डिफरेंस है।
हाँ, वो बेहोशी होती है।
हम्म।
चलिए फिर ट्वेंटियथ को मिलते हैं फिर, ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जय श्री कृष्णा।